नमस्कार दर्शकों, कर्ज मुक्ति के लिए एक छोटा सा उपाय बताने जा रहे हैं। देखिए, हर व्यक्ति को कभी ना कभी किसी ना किसी मुसीबत में किसी दूसरे से कर्ज लेना पड़ता है और ऐसा कर्ज आप चुका नहीं पाते हैं, काफ़ी तकलीफ़ में होते हैं। इंसान जब तकलीफ़ में आता है तभी कर्ज लेने की नौबत आती है, तो उस कर्ज को कैसे उतारा जाए? यदि आपकी स्थिति नहीं है कि आप उस कर्ज को उतार पाएँ, इंटरेस्ट काफ़ी बढ़ता चला जा रहा है, तो एक छोटा सा उपाय अवश्य करें। आपको उस उपाय को करने के लिए मंगलवार या फिर शनिवार का दिन चुनना है। और वैसे तो कहा गया है कि मंगलवार और शनिवार के दिन आप कर्ज ना तो लें ना दें। आप मजबूरी में ले रहे हैं, दे रहे हैं, तो आप उसको उतारने का एक समाधान जान लीजिए। एक कलश लेना है, उसमें जल लेना है, उसमें थोड़ा सा एक दो चुटकी आप हल्दी का पाउडर डाल दें। हल्दी का पाउडर शुद्ध, स्वच्छ और घर का बना होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। दूसरा है चावल का आटा। चावल का आटा भी दो चुटकी आपको डालना है। घर में पीस लें, मार्केट से ले आएँ, जैसा भी आपको ठीक लगे उस तरीके से आप इसे इस्तेमाल करें। दोनों को उस जल में मिला करके आपको वट वृक्ष के नीचे जाना है। सबसे पहले तो वट वृक्ष के नीचे जाना है। वट वृक्ष के नीचे जा कर के आपको भगवान वटकेश्वर महाराज का नाम लेना है। वटकेश्वर महाराज किसका नाम है? वटकेश्वर महाराज भगवान शिव का ही एक नाम है और उन्हीं का एक अवतार है। वटकेश्वर महाराज के नाम से जाने जाते हैं। उनका स्मरण करते हुए शनिवार या मंगलवार के दिन आप उस जल को वड़ की जड़ में समर्पित कर दें, आप वहाँ अर्पित कर दें और अपनी मनोकामना बोलें, जल्द से जल्द मेरा कर्ज चूक जाए। यह केवल आपको तीन मंगलवार या तीन शनिवार उपाय करना है। उसके बाद आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। वटकेश्वर भगवान के ऊपर छोड़ दें, वे सब संभाल लेंगे। आपकी जेब कभी खाली नहीं रहेगी, आपको किसी से कर्जा लेने की भी ज़रूरत नहीं रहेगी ज़िंदगी में। आप बस इतना सा काम कीजिए। काम करते समय याद रखिए, पूरी निष्ठा और पूरी श्रद्धा के साथ इस कार्य को कीजिए। वटकेश्वर महाराज भोलेनाथ की शरण में सब कुछ मिलेगा। बस आपको विश्वास की ज़रूरत है, थोड़ी श्रद्धा की ज़रूरत है। पूरे मन से, सच्चे मन से कीजिए। धन्यवाद।